उत्तराखंड से BJP के राज्यसभा सांसद नरेश बंसल हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद है। सर, अगर बात करें तो मसूरी में चिंतन शिविर चल रहा है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि अधिकारी फाइलों में ना फंसे, तेरी मेरी फाइल ना करे, विकास के लिए तेजी से आगे काम करे।
पुष्कर सिंह धामी जी जब से मुख्यमंत्री बने हैं तो उन्होंने साबित किया है कि निर्णय लेने वाली सरकार उनकी सरकार है। और उसी के अंतर्गत क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि यह दशक उत्तराखंड का है और मुख्यमंत्री जी ने भी कहा है कि विकल्प रहित संकल्प 25 वर्ष का जब युवा उत्तराखंड होगा तो देश के अग्रणी राज्यों में होगा। उसके लिए निर्णय लेने वाली और धरातल पर उन निर्णयों को उतारने वाली सरकार और उसके अधिकारियों की आवश्यकता है। उसी के लिए ये चिंतन शिविर तीन दिन का मसूरी में रखा गया है, जिसमें सारे अधिकारियों को ये आदेशित किया गया है कि वो तीन दिन में बैठ करके आगे का रोड मैप तैयार करें और उसको धरातल पर उतारने की अपनी कार्य योजना प्रस्तुत करें।
सर, पहाड़ों में अगर बात करें तो सबसे बड़ी चिंता पलायन की है। सीमांत गाँवों में अगर बात करें तो गाँव के गाँव खाली हो रहे हैं। वहाँ पे किस तरीके से आप लोग विकास पहुंचाएंगे कि पलायन रुके, क्योंकि चर्चा ये भी हो रही है चिंतन शिविर में कि पलायन कैसे रोका जाए, तो इतनी चर्चा होने के बाद कैसे आप लोग पलायन रोकेंगे?
वो आएगा, मंथन में से निकलेगा, कैसे रोका जाए। वैसे तो निश्चित रूप से जो सीमांत के गांव हैं वो किसी भी रूप में खाली नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सुरक्षा की दृष्टि से भी आवश्यक है। पर आज ग्रामीण क्षेत्र से शहरों की ओर पलायन ये केवल पहाड़ में नहीं है, मैदानों में भी है। और सदैव पलायन केवल इसलिए नहीं होता कि वहाँ काम नहीं है, वहाँ रोजगार दिया भी जा रहा है, देना भी चाहिए, दे भी रहे हैं। कई बार पलायन बहुत और अच्छे रोजगार के लिए होता है, जो विकास का भी द्योतक होता है। तो इसलिए पलायन की बहुत सारी कैटेगरी है, पर सीमांत के गांव खाली नहीं होनी चाहिए, हम इसके पक्षधर हैं। और गांव में उतना रोजगार मिलना चाहिए निश्चित रूप से जितने के लिए व्यक्ति पलायन न करे। लेकिन उसको उससे और आगे बढ़ना है तो बहुत लोगों ने बहुत तरक्की की है वहाँ से आकर के। जनरल बिपिन रावत का उदाहरण है, इस समय जो जनरल है अनिल चौहान, ये वो उदाहरण है। तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं जो विकास को भी बताते हैं। लेकिन गांव-गांव में रोजगार सृजन के लिए हमारी सरकार उद्यत है और हमारी सरकार उसके लिए प्रयास कर रही है। चिंतन वर्ग में भी उसके बारे में पूरा विचार होकर के रोड मैप तैयार होगा।
सर, उत्तराखंड के अंदर अगर बात करें तो सरकार और संगठन के बीच में समन्वय देखने को नहीं मिल रहा है। सरकार के कामकाज को लेकर के दो पूर्व मुख्यमंत्री बयान देते हैं, इसके बाद जिस तरीके से राष्ट्रीय आला कमान फटकार लगाता है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट का मामला हो चाहे फिर राज्य के अंदर राज्य सरकार का मामला हो, संगठन में आप भी लंबे समय से काम किए हैं, किस तरीके से आप देखते हैं इस पूरे घटनाक्रम को?
नहीं, संगठन और सरकार में पूर्ण समन्वय है। कभी-कभी कम्युनिकेशन गैप आपस में हो जाता है और कभी-कभी वो आपकी भी भूमिका रहती है उसमें क्रिएट करने में, इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है। पर इतना ऐसा कुछ नहीं है, कोई असमन्वय नहीं है, समन्वय पूरा है। समय समय पर हम लोग बैठते हैं, विचार करते हैं, बातचीत करते हैं और उसको पूरा भी करते हैं। कहीं पर कोई ऐसी दिक्कत नहीं है कि समन्वय नहीं है।
लग रहा है कि पूर्व मुख्यमंत्रियों से बातचीत करनी चाहिए वर्तमान मुख्यमंत्री को, जिससे कि इस तरीके बयानबाजी निकल के बाहर ना आए।
करते रहते हैं, आप देखते तो रहते हैं। तीसरे दिन मुख्यमंत्री जी का आता है, आज उस पूर्व मुख्यमंत्री जी को मिले, आज उनको मिले, आज उनके घर पर गए, तो ये सब आप ही लोग बताते हैं।
सर एक आखिरी सवाल, हरीश रावत आज से यात्रा निकालना है हरिद्वार के अंदर, लोकसभा क्षेत्र है, चूंकि वो पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं हरिद्वार सीट से, क्या आपको लग रहा है कि 2024 की तैयारी हरीश रावत की है?
देखो, हरीश रावत जी 2024 तैयारी करें, दो हज़ार उनतीस तैयारी करें, उनका अब उत्तराखंड की राजनीति में कोई भविष्य नहीं है। उनकी पार्टी उनको नहीं मानती नेता, अगर वो न मानती तो देहरादून में प्रीतम सिंह जी ने कूच किया, उसमें वो क्यों नहीं शामिल हुए? वो उनकी अपना अलग डपली अलग राग रहता है, तो उन्हीं की पार्टी के लोग उनको नहीं मानते, तो कहाँ से तैयारी करेंगे? और जहाँ तक उनके चुनाव की बात है, चार बार तो उनको बच्ची सिंह रावत जी ने हराया, पार्लियामेंट हरिद्वार हार चुके वो। जब वो केंद्र में मंत्री तक रहे उन्होंने प्रदेश के लिए कुछ किया नहीं, दो दो जगह से विधानसभा हार चुके, तो अब कितनी तैयारी करेंगे?
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए उत्तराखंड से राज्यसभा सांसद नरेश बंसल, जिनका कहना है कि जिस तरीके से चिंतन शिविर हो रहा है, जाहिर तौर से बात है कि वहां से जब मंथन होकर तमाम सारी बातें निकलेगी तो उसका इम्प्लीमेंटेशन उत्तराखंड में होगा। यशवंत धर्मतन के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।